हाई फ्रेंद्स मैं शीका श्रीवास्तव स्वागत करती हूँ आपका अपने किचिन में आज मैं बनाने जारी हूँ चीज चिली टोस्ट जो की बहुत ही पेस्टी होते हैं और एकदम क्रंची होते हैं तो आईए बनाना शुरू करते हैं से चीज चिली टोस्ट बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है चीज मोजोरेला चीज लिया है मैंने 100 ग्राम है एक चोथाई छोटा चमच मैंने लिया है काली मिड्च पॉडर एक टमाटर मीडियम साइज का जिसको बारिक-बारिक काट लिया मैंने चार मैंने छोटी वाली हरी मिड्च लिया है यह गार्निश करने के लिया मैंने और एक हरी मिड्च लिया है जिसको की बारिक-बारिक काट लिया है एक टेबल स्पून चार है मैंने ब्राउन प्राउन भी ले शकते हैं आदा बचाया था ये भी डाल देती हूं मैं अच्छे से मिला लेंगे जिससे सारी चीज़े चीज और सारी चीज़े अच्छे से मिक्स हो जाएंगी काली मिट्च भी डाल देती हूं पिस्योई मिला लेंगे तो ये हमारा मिक्स्चर रेडी हो गया है तो मैंने पैन गरम कर लिया और इसमें एक टी स्पून में थोड़ा थोड़ा करके चारत तरफ ओईल डाल देती हूं अच्छे से फिला देंगे ओईल को और इसमें जितनी आपकी पैन में ब्रेड आएं आप उतनी डाल लीजे तो मैं दो डाल देती हूं दोनों ब्रेडों को बिल्कुल सिम गैस पे हम चार से पांच मिनट के लिए सेख लेंगे तो देखिये चार मिनट हो गए हैं ब्रेड हमारी नीचे से सिख गई है तो हम इनको क्या करेंगे पलेट देंगे तो इनको हम पलेट देंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे और इनके ओं पर हम टॉपिंग लगाएंगे तो यह जो सिकावा हमारा हिस्सा है इसको हम उपर रखेंगे दोनों को निकाल लेते हैं तो यह जो सिकावा पाट है इसको उपर रखेंगे और इसके उपर यह चीज और जो मिक्चर है यह हम अच्छी तरह लगा देंगे काफी लोग इसको टोस्ट को माइक्रोवेव में बनाते हैं लेकिन हमारे पास अगर माइक्रोवेव नहीं है तो हम इसको घर पे बहुत ही असानी से बना सकते हैं एक ब्रेट पे हमने लगा दिया मिक्चर दूसरी बेट पे भी सेम इसी तरह से लगा देंगे इसको चारो तरफ अच्छे से स्पून से दबा दबा के अच्छे से लगा देंगे जिससे कि यह निकलेगा नहीं तो मैं उसी पेन को दुबारा से यूज़ कर रही हूँ मैंने इसको अच्छे से पोच दिया है और गैस बिल्कुल सेम कर दिया है और रिफाइन डॉयल डाल देती हूँ मैं जिससे यह बैड हमारी सिक्ते टाइम अच्छे से निकल जाएंगी चिपकेंगी नहीं और एक के करके दोनों प्रेट के स्लाइसे में इसमें रख देती हूँ एक ये रख दिया और ये दूसरा बस इसका है कि हमें बहुत ध्यान रखना पड़ेगा इसका बीच बीच में हम चैक कर लेंगे कोल के दोनों प्रेट के स्लाइसे रखती है और ढग देती हूँ मैं इ पूर छेख करते रहेंगे, बिरकुल सिम गैस पे इनको हमें सेखना है, तो देखिये, आठ मिनिट हो गया है और मैं बीच बीच में इनको खोल के चेक करती रही थी, और गैस को मैं आफ कर देती हूं, चेक कर लेते हैं तोस्ट को, तो देखिये, चीस हमारा एकदब मेल्ट हो गया है और हमारे टोस्ट बनके त्यार हो गए है और इनको हम सर्फ कर लेते हैं देखिए यह जो ब्रेड है एके करके मैं प्रेट में रखके पीजा कटर से काट लेती हूँ मैंने जो चीज लिया था पूरा 100 ग्राम में मैंने दोनों ही टोस्ट बना लिये हैं अच्छे से देखिए कितनी क्रंची बनिया हमारे टोस्ट बनेया तो प्लेट में हम रखते जाएंगे तो देखिए एकदम क्रंची हमारे चीज चिली टोस्ट बनके बिल्कुल त्यार हैं तो आप भी इनको घर पे बनाईए सबको खिलाईए और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर जरूर कीजें और ऐसे ही नईनी रैसेपीस देखते रहने के लिए प्लीज हमें सब्सक्राइब कीजें दन्यवार